सभाज आएंगे राम जी गौतम का नामांकन बरेट पाये गया है बजाज ने सपा के समर्थन से पर्च भरा था बियस पी का प्रत्याशी निर्विरोध राज सभाज जाएगा अब राज सभा के लिए 10 सीटे हैं और 10ी प्रत्याशी मैदान में हैं सभी प्रत्याशी अब नि गलत था इसलिए उनका पर्च खारिश कर दिया गया है अब राज सभा के रण में 10 प्रत्याशी हैं और 10ी यहां पर सीटे हैं तो ऐसे में बसपा प्रत्याशी का निर्विरोध राज सभाज जना लगभत है राज सभा चुनों से जुड़ी एक और बड़ी ख़वर आपको किया था रिटर्णिंग आपिसर के फैसले के खिलाब अपील करेंगे कल हाई कोट में प्रकाश बजाज अपील करेंगे और इसी खोर पर जह जनकरी के साथ मौधता सीमाव हमाइसा जुड़ गया है सिमाव जिस तरह से प्रसावा कर नाम गलत होने के बाद प्रकाश का पर्चा खारिज हुआ और बसपर प्रत्याशी राम जी गौतम का पर्चा वैद पाया गया तो जाहिर सी बात है कि जो प्रकाश बजाज है वो इस बात को पहले से कहते आ रहे हैं क्योंकि उनका मानना है और उनका आरोब है कि भारती जनता पार्टी के इशारे पर कहीं ही नहीं ने के साथ जो है वो इस तरह का पेढ़ पायद किया गया है उनका पर्चा जो है को कारिश किया गया है अब वो इसको ले革 चुनाव-ायोग चिना है पुनाव आयोग के सबस्क्र करेंग उसके पारति करते अब even का पारिज किया पर मामले में लगा तार ट्विश्ट चारहों देखने में लिबात होगी कि हाई कोड जाने के बाद क्या कुछ सामने आता है। अभी तक कोई सुराग नहीं लग सका है। बच्ची कुमर क्या होगी है। और इसी कोड़ पर जार जान खरी के साथ हम वादाता धीरेन हमाई साजुने है। धीरेन दो दिन हो गया है। अभी कोई सुराग नहीं लगा है। और मामले को दबाने की कोशिश की जारे इसी का अपहन से लगा था अपहन सकते में। तो दबानों उनके ओपर आमला भर हो जाते हैं। और पुलिस से मारते हैं, तुइटते हैं। अगर जो पूरे मामले में पुलिस से शिकायच की है, तो पुलिस में मामला दर्श्प कर लिया है। वहीं पर माहिलाओं जिस तरीके से इस तरह राह इस तरह से अपारान की वार्दात हो रही है। तो पुलिस की जो कारिशाहिली है, वो भी सवालों के डिले में जी। धीरन तमाम जनखाई देने के लिए आपका शुक्रियां।